गाइस, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ काले चने के छोले, जो कि बहुत ही टेस्टी है। तो मैंने चने को रात भर के लिए भिगो दिया था। उसके बाद से मैंने एक गिलास पानी में चने और खाने वाला सोडा चुटकी भर और नमक के साथ बॉयल कर लिया था अच्छी तरह से। मसालों में मैंने जीरा, काली मिर्च, बड़ी इलायची, दालचीनी, छोटी इलायची, लहसुन और हरी मिर्च और साथ में धनिया पाउडर ऐड किया। जो धनिया पाउडर है वो मेरे पास पाउडर था, खड़ा नहीं था, आप वो भी डाल सकते हो। और अदरक के साथ अच्छी तरह से पेस्ट बना लिया। इसके बाद से हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किए, थोड़ा सा छोला मसाला ऐड किए। इसके बाद से मैंने हल्दी इस्तेमाल किया, लाल मिर्च इस्तेमाल किया, कश्मीरी लाल मिर्च इस्तेमाल किया। तो आप अपना तीखा टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिएगा। कुकर में मैंने थोड़ा सा सरसों का तेल ऐड किया, मतलब तीन बड़े चम्मच। उसके बाद से दो तेज़ पत्ता और चार बड़े प्याज, और इन सबको प्याज जब थोड़े पक गए तो मैंने दो टमाटर के साथ और अच्छी तरह से इसको पका लिया। जब टमाटर भी पक गए तो मैं मसाला ऐड कर दी। तो मसाले के साथ मैं प्रॉपर दस मिनट तक इसको पकाई, जिससे कि हमारे मसाले पूरे पक जाए। उसके बाद से जो ये चना था बॉईल किया हुआ उसको ऐड कर दिया और उसके बाद से हम इसे पानी के साथ सीटी लगाएँ। तो मोस्टली चना जो है, चाहे काबली चना हो या kala chana हो, इन सब में मैं सीटी खाने वाले सोडे के साथ ज़रूर देती हूँ और ज़्यादा देती हूँ, ताकि जब ये मुंह में जाए तो घुले घुले लगें और खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और कितना थिक चाहिए ये आप अपने पानी जो है अपने अपने अकॉर्डिंग रखिएगा। तो मुझे थोड़ा थिक ही पसंद है। तो देख सकते हैं कि चना मेरे गल चुके हैं। अब चलिए सर्व करते हैं। तो मैं इसे धनिया की पत्ती के साथ सर्व कर रही हूँ। आप ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट।